तो आज शेयर करूंगा मैं आपके साथ में mutton seekh kabab की रेसिपी और इसको हम घर पर बनाएंगे बिना तंदूर, बिना ओवन और बिना ग्रिल के। तो आप लोग इसको आसानी से घर पर बना सकते हैं और ये तंदूर और ग्रिल से काफ़ी अच्छी बनेंगे। तो आपको वीडियो को पूरा देखना है। आगे वीडियो में मैं बताऊंगा ये किस तरीके से घर पर बन जाते हैं, वो भी काफ़ी स्वादिष्ट। तो चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले हमें कीमा ले लेना है। कीमे की वीडियो मैंने ऑलरेडी पहले ही बना रखा है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसके बाद जो है मैंने लिया है साते स्टिक और उस पर जो है हमें इस तरीके से इसको लगा लेना है, जैसे कि हम mutton seekh, chicken seekh या किसी भी प्रकार के सीख लगा लेते हैं। तो इस तरीके से हमें इसको लगा लेना है। तो ये काफ़ी आसान तरीके से लग जाता है। तो आपको आराम से हाथ की मदद से इस तरीके से उंगलियों की मदद से इसको एक साइड से दबाना होता है। उसके बाद ये काफ़ी आसान तरीके से लग जाता है और काफ़ी आसान तरीके से चिपक जाता है। तो एक एक करके मैं जो है इस तरीके से सबको जो है लगा लेंगे। जितनी भी आप सीख बनाओगे उतना आप पहले लगा कर रेडी कर देना। उसके बाद मैंने लिया है नॉन स्टिक तवा, उसमें जो है सबसे पहले डालेंगे ऑयल। मैंने रिफाइंड ऑयल यूज करा है, आप इसकी जगह घी, बटर कुछ भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो है हम एक एक करके इसके ऊपर इसको रख देंगे और आंच को हम मीडियम हाई रखेंगे। तो इस तरीके से जो है देखो ये काफ़ी अच्छे से सिकने लग गए हैं। तो हमें इसको आराम आराम से इस तरीके से पलट लेना है। इस तरीके से हमें जो है सबको थोड़ा थोड़ा करके इसको इस तरीके से पलटते रहना है। तो इस तरीके से जो है मैं ये सबको पलट लेता हूँ और हल्का सा हमारा थोड़ा सा ये पक जाए उसके बाद हम इसको ढक लेंगे इस तरीके से और उसके बाद हम निकालेंगे। तो ये mutton seekh kabab हमारा पाँच से चार मिनट में बनकर काफ़ी अच्छा जूसी और काफ़ी अच्छा फ्लेवर इसका तैयार हो जाता है। तो हमें इस तरीके से फिर उसके बाद जो है मैंने लिया है सिल्वर फॉयल और उसके ऊपर जो है हम रख देंगे एक कोयला। इससे जो है इसमें स्मोक का काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसके बाद जो है हम इसका ऊपर से ढक्कन लगा देंगे इस तरीके से। तो इसको हम कवर रखेंगे एक से दो मिनट के लिए। हमें इसको इस तरीके से स्मोक दे देना है, जिससे कि हमारा mutton seekh में तंदूरी और ग्रिल का अच्छा सा फ्लेवर आएगा, स्मोकी फ्लेवर। तो इस तरीके से हम इसको हटा लेंगे। अब इस तरीके से हटा लेना है। तो mutton seekh kabab भी हमारा बिल्कुल अच्छे से बनकर रेडी हो चुका है। उसके बाद हमें जो थोड़ा सा रोस्ट कम हुआ है तो दूसरी तरफ हम इसको पलट लेंगे इस तरीके से। तो दिखने में देखो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ऐसा आप ग्रिल और तंदूर से भी इतना जूसी और इतना अच्छा नहीं बनता है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद जो है हम इसको प्लेट में सर्व कर देंगे इस तरीके से। तो आपके घर पे कोई गेस्ट आ रखे हो तो आपको होटल से मंगाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने घर पे इस तरीके से बना सकते हैं। काफ़ी अच्छे से बन जाते हैं। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला और थोड़ा सा धनिया। उम्मीद करता हूँ आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई है। तो वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।